हेलो एवरीवन, आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सर्दी की एक बहुत ही स्पेशल रेसिपी, लहसुन की ठेचे की रेसिपी। तो चलिए फटाफट से इस रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। साथ में हम बनाएंगे चावल की गर्मा गर्म और बिल्कुल रुई जैसी सॉफ्ट रोटी, जो इसके साथ खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। रेसिपी शुरू करने से पहले अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ये कम्प्लीटली फ्री है। तो chawal ki roti बनाने के लिए यहाँ पे एक कप में पानी डाल रही हूँ बॉईल होने के लिए। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और डालेंगे एक चम्मच देसी घी और इसको हम बॉईल पे आने के लिए देंगे। तो देखिए यहाँ पे अच्छा सा बॉईल आ गया है पानी में। अब यहाँ पर एक कप पानी के लिए हमने यहाँ पे एक कप ही चावल का आटा यूज़ किया है। डाल के अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। अभी गैस की फ्लेम ऑन ही है और मिक्स करने के बाद यहाँ गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और स्पून को भी हम क्लीन कर लेते हैं और फिर हम इसे ढक करके रख देंगे जब तक थोड़ा सा ये ठंडा भी हो जाएगा और स्टीम में ये और भी अच्छे से पक जाएगा। तो चलिए जब तक ये ठंडा हो रहा है हम लहसुन की ठेचे की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे हरा वाला लहसुन लिया है, तो आजकल ग्रीन लहसुन बाहर मार्केट में अवेलेबल है, बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है इसका, फ्रेश सा। तो देखिए इसके रूट को भी आपको कट करना है और इसको डिस्कार्ड नहीं करना है और इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़े में इसको हम कट कर लेंगे। तो चलिए इसके पत्तों को भी हमने अच्छे से कट कर लिया है और ये जो रूट्स थे इसको सीजर से आप चाहें तो इस तरह से और छोटा-छोटा कट कर सकते हैं। चलिए ये भी तैयार हो गया हमारा। इसे हम साइड में रखते हैं और आटा को हम निकाल के दूसरे बोल में ट्रांसफ़र कर देते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल करेंगे और इस तरह से हम इसको अच्छे से गूंदेंगे। यहाँ पे गूंदना अच्छे से है, जितना अच्छे से आप इसको गूंदेंगे उतना ही आसानी होगी इस रोटी को बनाने में। तो चलिए आटा हमने यहाँ पे बहुत अच्छे से गूंदा है और देखिए आप बिल्कुल ये चिकना सा हो गया है। तो चलिए इसे भी हम ढक के, अभी हल्का सा ये गुनगुना है, इसे हम साइड में रखते हैं और चलिए हम thecha तैयार कर लेते हैं। thecha तैयार करने के लिए यहाँ पे हमने यहाँ पे लोहे की कढ़ाई ली है। लोहे की कढ़ाई थोड़ी सी इसे फ्लैट से लें या तो फिर आप तवा पे भी इसको बना सकते हैं। इसमें दो टेबल स्पून के करीब डाला है सरसों का तेल। तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है। सरसों का तेल जब भी यूज़ करें पहले अच्छे से गर्म करें, उसके बाद ही इसको इस्तेमाल करें। इसमें हम डालेंगे आधा कप के करीब है मूंगफली, इसे डाल के हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। ये आधी पकेगी, उसके बाद ही हम सारे इंग्रेडिएंट्स डाल देंगे क्योंकि ये धीरे-धीरे इसमें अभी और पकती रहेगी मूंगफली, तो बिल्कुल ब्राउन नहीं करें अभी। इसमें डालेंगे चार हरी मिर्च, जितना तीखा आप पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग डाल सकते हैं आप हरी मिर्च। इसको भी डाल के हम थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं और साथ में जो अभी हमने लहसुन काट के रखा था पत्ते के साथ ही इसको डाल देना है इसमें।
डालने के बाद हम इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। लग रहा है ना कितना रिफ़्रेशिंग। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और डालने के बाद इसको हम अच्छे से थोड़ा सा पका लेंगे जब तक कि लहसुन और मिर्ची हमारी अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाती है। तो चलिए एक मिनट के लिए इसे पकाया है। अब जो करना है ये सबसे इम्पोर्टेंट काम है, ये है कोई भी इस तरह का सिलबट्टा ले लें या इमाम दस्ते का, आप इस तरह से वो ले लें और लेने के बाद इसको आपको इसी पे रख के आपको इस तरह से मैश करना है, क्योंकि कढ़ाई है अभी भी गर्म है और उसमें जब इस तरह से आप मैश करेंगे ना तो इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसे आप निकाल के चाहें तो इमाम दस्ते में भी कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो सिलबट्टे पे भी रख के इस तरह से क्रश कर सकते हैं गरम गरम ही, लेकिन अगर इस इस तरह से बनाएं तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो thecha भी हमारा तैयार हो गया है। चलिए फटाफट से हम चावल की रोटी बना लेते हैं। अभी भी आटा थोड़ा सा गुनगुना है, थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और उसके बाद हम जैसे नॉर्मल रोटी बनाते हैं वैसे ही लोइयाँ काट लेंगे। काटने के बाद इसको हम बेल लेंगे। जो बचा हुआ आटा है इसे ढक करके ही रखें तो हल्का ये गर्म रहेगा तो बनाने में बहुत ही आसानी होती है और अच्छा बन के तैयार होता है ये रोटी। तो देखिए कितना स्मूथ सा इसका वो जो डो है तैयार हुआ है। चावल के आटे में ही इसे लगाएंगे और लगाने के बाद इस तरह से आपको बेल लेना है। तो बहुत ही आसानी से ये बेल जाता है। एक बार और आटे को लगा लेंगे और लगा के इसको हम जैसे नॉर्मल रोटी बनाते हैं वैसे ही आपको बेल लेना है। और तवे पे रख के इसको जैसे रोटी सेकते हैं वैसे ही आपको प्रॉपरली सेंक लेना है। एक तरफ से जब हल्का सा हो जाए इसे टर्न कर देंगे और उसके बाद दूसरी तरफ भी अच्छे से जब तक थोड़े से चिकते नहीं पड़ने लग जाए तब तक इसको हमको सेंकना है। और उसके बाद इसको हम इस तरह से टर्न कर देंगे और ये इस तरह से फूल जाएगी और ये रोटी जो है हमारी बनके तैयार हो गई है। तो चावल के आटे की रोटी भी तैयार है और ये गर्मा गर्म thecha के साथ आप इसे सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही अमेजिंग सी रेसिपी है। तो इस रेसिपी को आप ट्राई ज़रूर कीजिए। रेसिपी अगर पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की रेसिपीज़ मैं आपको शेयर कर सकूँ। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा रेसिपी कैसी लगी। अगली बार फिर मुलाकात होगी इसी जैसे कुछ और रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।